जय श्री महाकाल दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं और आज यहाँ हम डिस्कस करने वाले हैं जो वृषभ लगन है उसके लिए नवंबर 2019 का जो महीना है वो कैसा रहेगा। यहाँ पर आपको एक कुंडली दिखाई दे रही है जिसके फर्स्ट हाउस में यहाँ दो नंबर लिखा हुआ है। अगर आपके लगन कुंडली में दो नंबर लिखा है तो आपका वृषभ लगन है, और अगर आपके दो नंबर लिखा हुआ और आपका वृषभ लगन है तो आप इस वीडियो को शुरू से लेके अंत तक जरूर देखिए, जिससे आपको यह आइडिया लग जाएगा कि आपका नवंबर 2019 कैसा रहने वाला है। अब यहाँ पर सबसे बड़ी बात आती है, ये एक गोचर की कुंडली है, यानी कि जो राशियों में ग्रहों का जो परिवर्तन हो रहा है उसके अनुसार इसको यहाँ दिखाया गया है। तो सबसे पहले हम थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं कि कौन से ग्रह हैं वो नवंबर में राशि परिवर्तन करने वाले हैं और कौन से ग्रह किस राशि में स्थित रहने वाले हैं। उससे पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट आपसे रहेगा, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं, जिससे आपको हमारी जो लेटेस्ट वीडियो है उसका नोटिफिकेशन जल्द से जल्द मिल सके। तो यहाँ सबसे पहले देखते हैं कुछ जो राशि परिवर्तन करने वाले ग्रह हैं उनके बारे में पहले जान लेते हैं, फिर इस कुंडली का हम विस्तार से जो है यहाँ बात करेंगे इसके बारे में। सबसे पहले यहाँ बात करते हैं सूर्य के बारे में। तो सूर्य 17 नवंबर तक तुला में रहेंगे, 17 नवंबर के बाद 30 नवंबर तक वो वृश्चिक में चले जाएंगे, यानी 17 नवंबर के बाद जितने दिन नवंबर के बचे हैं उनमें वो वृश्चिक में रहेंगे। इसके बाद यहाँ हम बात करें मंगल की, तो मंगल 10 नवंबर से 23 नवंबर तक तुला में रहेंगे। इस दौरान पूरे नवंबर महीने के दौरान 10 नवंबर के बाद के जो दिन है उनमें। बुध की बात करें तो बुध 7 नवंबर से 23 नवंबर तक तुला में रहेंगे। शुक्र की बात करें तो शुक्र 21 नवंबर तक वृश्चिक में रहेंगे। 21 नवंबर के बाद 21 नवंबर के बाद जो शुक्र हैं वो धनु में चले जाएंगे। 30 नवंबर तक वो धनु में रहेंगे, आगे और भी रहेंगे वो, तो वो दिसंबर की डेट आ जाएगी आगे। अब गुरु 5 नवंबर से धनु में आ रहे हैं। 5 नवंबर से गुरु धनु राशि में अपनी खुद की राशि में प्रवेश कर जाएंगे। शनि रहेंगे धनु में और शनि मार्गी रहेंगे। राहु मिथुन में रहेंगे और केतु रहेंगे धनु में। तो ये कुछ जो गोचरीय व्यवस्था में परिवर्तन हो रहा था उसकी हमने बात कर ली। अब यहाँ पर सबसे पहले बात करते हैं, चलिए यहाँ बात कर लेते हैं आपके जो लगन के लॉर्ड हैं और जो आपके जो अदर हाउसेज हैं उनके लॉर्ड हैं उसकी प्लेसमेंट के अकॉर्डिंग। यहाँ पर देखिए आपका फर्स्ट लॉर्ड बनता है शुक्र, और शुक्र आपके सप्तम हाउस में आ रहे हैं सूर्य के साथ। तो सूर्य के साथ शुक्र यहाँ आते हैं तो यानी कि आपकी जो पर्सनैलिटी है इस दौरान आपका जो एक अगर स्पाउस के साथ, आपके स्पाउस के साथ कुछ ना कुछ ऐसा जो है व्यवहार रह सकता है, फिजिकली आप काफ़ी इंजॉय कर पाएंगे अपनी जो मैरिड लाइफ है उसको। बट यहाँ पर सूर्य के होने से आप जो अपना स्पाउस है, आपका हस्बैंड या वाइफ, उसमें ईगो ज़रूर देखेंगे आप, थोड़ा बहुत ईगो, यानी एक दूसरे के सामने आप झुकेंगे नहीं और एक दूसरे की बात को आप कई बार अस्वीकार करेंगे, कई बार मानेंगे नहीं। तो इस प्रकार की चीज़ें इस माह के दौरान आपके साथ घटित हो सकती हैं। इसके अलावा ओवरऑल यहाँ पे आपका जो लगन लॉर्ड है वो सेवन्थ हाउस में है, तो सेवन्थ हाउस में होने की वजह से आपको अपने स्पाउस से फ़ायदा मिल सकता है और स्पाउस के साथ का कुछ जो है वो आपका रहेगा इसमें रिलेशन। उसके बाद यहाँ हम बात करते हैं, देखिए आपका सिक्स्थ लॉर्ड, आपका सिक्स्थ लॉर्ड बनता है शुक्र, और शुक्र आपका सप्तम में गया है, तो कहीं ना कहीं आपको जो है सिक्स्थ हाउस से भी इसके जो संबंध है वो यहाँ पर बन रहे हैं। तो थोड़ा सा ये ठीक नहीं है, थोड़ा सा नेगेटिव यहाँ ज़रूर है, बट सूर्य और शुक्र सप्तम हाउस में होने से आपको यहाँ काफ़ी पॉजिटिव रिजल्ट मिलेंगे, क्योंकि देखिए सूर्य हैं वो अपने मित्र मंगल की राशि में है, यहाँ पे वृश्चिक राशि के सूर्य हैं, तो इस वजह से आपको जो है रिजल्ट इतने नेगेटिव नहीं मिलेंगे। अब यहाँ हम बात करते हैं नेक्स्ट, देखिए आपके सेकंड लॉर्ड, आपके सेकंड लॉर्ड आपके सिक्स्थ हाउस में हैं। ये थोड़ा सा आपके लिए ठीक नहीं है। आपका जो पैसा है उसके लिए आपको कुछ संघर्ष करना पड़ सकता है, जो आप कमाते हैं, जो आप अर्न करते हैं, या फिर आपके पैसे का लॉस हो सकता है आपकी वाणी की वजह से। और यहाँ पर जो रोग, ऋण और शत्रु, ये तीन चीज़ें सिक्स्थ हाउस से देखी जाती हैं। तो आपको किसी पुराने रोग की वजह से या किसी से शत्रुता होने की वजह से, आपके बोलने से किसी से अगर शत्रुता होती है उस वजह से, और आपके ऊपर कोई पहले का कुछ बकाया है, कोई लोन आपने लिया हो, तो उस वजह से यहाँ पर आपको पैसे का लॉस हो सकता है। इसके अलावा आपके बुध हैं वो आपके बनते हैं यहाँ पर फिफ्थ हाउस के लॉर्ड। फिफ्थ हाउस के लॉर्ड होने से आपको एजुकेशन में थोड़ी बाधा रह सकती है, और हो सकता है आप एजुकेशन के लिए कुछ अगर लोन लेते हैं या कुछ आपको वहाँ पे आपके जो कंपटीटर हैं वो मिल सकते हैं आपके एजुकेशनल, जहाँ भी आपका, जहाँ आप एजुकेशन लेते हैं जिस प्लेस पे, वहाँ पर आपको जो है आपके शत्रु मान लीजिए या आपके जो हैं प्रतिस्पर्धी मान लीजिए, तो वो आपको थोड़ा परेशान कर सकते हैं। और मंगल इनके साथ में है, तो मंगल का जो साथ है इनके वो थोड़ा सा नेगेटिव यहाँ पर ज़रूर रहेगा। और उसके बाद हम बात करते हैं आपके फोर्थ लॉर्ड। देखिए फोर्थ लॉर्ड आपके आ रहे हैं सेवन्थ हाउस में, सूर्य फोर्थ लॉर्ड होके आपके सेवन्थ हाउस में आ रहे हैं, तो ये फोर्थ से फोर्थ हैं वैसे हाउस के अकॉर्डिंग देखें तो।
तो काफ़ी अच्छा रिजल्ट देंगे, मैंने पहले भी बोला। और अपने मित्र मंगल की राशि में हैं और शुक्र के साथ हैं, तो आपकी मैरिड लाइफ में काफ़ी खुशियाँ इस समय में रहेंगी और आपके जो स्पाउस हैं उनको इनसे काफ़ी फ़ायदा होगा इस प्लेसमेंट की वजह से। और आप जो खुद हैं आपको भी काफ़ी फ़ायदा होगा, आपको एक पब्लिक में एक फेम मिल सकता है और आपको कहीं ना कहीं जो है कुछ अगर आपका बिजनेस है तो उसमें आपको प्रगति मिल सकती है, काफ़ी लाभ मिल सकता है, या फिर एक आपकी जो पब्लिक इमेज है वो आपकी काफ़ी अच्छी बन सकती है लोगों के सामने। और दूसरा ये है कि थोड़ा सा आप जो है ये जो चीज़ें हैं, विलासिता की जो वस्तुएं हैं उनकी तरफ ज़्यादा अट्रैक्ट होंगे और आपके स्पाउस भी इस समय में जो विलासिता की चीज़ें हैं, जो ऐशो आराम की चीज़ें हैं, उनकी तरफ ज़्यादा अट्रैक्शन आप अपने स्पाउस में देखेंगे। अब यहाँ हम आगे बात करते हैं और अगला हमारा है यहाँ पर सेवन्थ हाउस के जो लॉर्ड हैं मंगल, ये आपके सिक्स्थ हाउस में चले गए। तो इस समय में थोड़ा बहुत हो सकता है कि आपका जो स्पाउस है उनको कुछ रोग हो सकता है, पुराना रोग अगर है तो वो वापस उभर सकता है और कहीं ना कहीं शत्रुता, शत्रुता भी यहाँ से देखी जाती है। तो शत्रु जैसा व्यवहार भी कई बार हो सकता है, बट यहाँ सूर्य और शुक्र के होने से ये जो चीज़ है वो नहीं होनी चाहिए। और इसके अलावा यहाँ पर जो है कुछ और जो नेगेटिव इफेक्ट हैं वो ज़्यादा नहीं रहेंगे, क्योंकि सूर्य और शुक्र आपके सेवन्थ हाउस में हैं इस दौरान, तो और ज़्यादा नेगेटिव इफेक्ट है सिक्स्थ वाले वो इसमें आपको दिखाई नहीं पड़ेंगे। अब आगे बात करते हैं, देखिए आगे आपका आता है एट्थ हाउस, और एट्थ हाउस के लॉर्ड आपके एट्थ हाउस में ही है। ये आपके लिए काफ़ी अच्छा प्लेसमेंट है। और इस दौरान जब केतु, शनि और गुरु ये तीनों साथ आपके अष्टम हाउस में युति कर रहे हैं जब तक, तब तक आप कोई अकल्ट नॉलेज सीख सकते हैं या आप कुछ इस तरह का जो है कुछ भी ज्ञान ले सकते हैं जो एस्ट्रोलॉजी से संबंधित हो, जो पामिस्ट्री से संबंधित हो, या जो कोई और प्रकार की कोई विद्या हो, तंत्र मंत्र की कोई विद्या हो, वो आप इस समय में सीख सकते हैं। इसके अलावा आप धार्मिक ऊंचाइयों को छू लेंगे इस दौरान। केतु यहाँ पे अपनी उच्च राशि में, शनि है वो थोड़े टाइम बाद आपके भाग्य भाव में चले जाएंगे जनवरी में। तो यहाँ पर ये जो युति बन रही है तीनों की, केतु, शनि और गुरु की, ये आपको काफ़ी ज़्यादा धार्मिक इस समय में बनाएगी।
और गुरु की दृष्टि आपके बारहवें भाव पे और आपके सेकंड हाउस पे रहेगी। तो राहु पर इनका ज़रूर गुरु का जो कंट्रोल है वो रहेगा और आपके फोर्थ हाउस पर भी गुरु की दृष्टि होने से आपको परिवार में आपको काफ़ी खुशियाँ रहेंगी। परिवार के सदस्यों में आप एक धार्मिक पना देखेंगे, धार्मिक हो जाएंगे आपके परिवार के लोग और विशेष रूप से आपकी जो माता हैं वो धार्मिक हो जाएंगी इस दौरान। जब तक गुरु धनु राशि में रहेंगे तब तक आपके परिवार में आप धार्मिक कार्य, धार्मिक कार्य जो होंगे आपके परिवार में उनमें आप भाग लेंगे और धार्मिक जो काम है उनको आप इंजॉय कर पाएंगे। इसके अलावा यहाँ पर ये एक सडन अप और डाउन्स का हाउस है, एर्थ हाउस, तो यहाँ पर इस तरह की कुछ चीज़ हो सकती है आपकी लाइफ में कि अचानक कुछ आपको धार्मिक नॉलेज मिले और उससे आपको काफ़ी फ़ायदा मिल सकता है। इसके अलावा देखिए केतु, केतु यहाँ पे हैं तो कुछ एक्सीडेंट के चांसेस भी केतु यहाँ देते हैं, बट इतने नेगेटिव यहाँ केतु है नहीं, बट आपको फिर भी ध्यान यहाँ से रखना चाहिए। उसके बाद यहाँ बात करते हैं, देखिए आपके नाइन्थ और टेंथ के लॉर्ड आपके लाभ भाव के, सबसे पहले गुरु की बात कर लेते हैं आगे। देखिए आपके जो लाभ भाव के लॉर्ड हैं, लाभ भाव यानी आपका इलेवेंथ हाउस, उसके लॉर्ड गुरु आपके एर्थ हाउस में है, तो कहीं ना कहीं ये खुद की राशि में है और यहाँ पर आपको नेगेटिव रिजल्ट बिल्कुल नहीं मिलने वाले, ना के बराबर आपको यहाँ से नेगेटिव रिजल्ट मिलेंगे। तो ये आपके लिए काफ़ी पॉजिटिव है। हालांकि गुरु की जो दृष्टि है वो यहाँ पे नहीं है आपके इलेवेंथ हाउस पे, बट आपको काफ़ी पॉजिटिव रिजल्ट मिलेंगे। अब यहाँ हम आगे बात करें तो यहाँ हम बात करें तो आगे आपके नाइन्थ और टेंथ लॉर्ड, देखिए आपके नाइन्थ और टेंथ लॉर्ड शनि बनते हैं और नाइन्थ और टेंथ लॉर्ड शनि होके और ये आपके अष्टम हाउस में बैठे हैं। तो जब तक शनि अष्टम में रहेंगे आपको आपके भाग्य का पूरा साथ नहीं मिल पाएगा। आपको प्रोफेशनल लाइफ में भी थोड़ा सा आप जो है धीमापन देखेंगे, आपकी जो प्रोग्रेस है वो रुकती हुई सी दिखाई देगी और हो सकता है कि आपके जॉब का लॉस हो सकता है आपको और आप जॉबलेस हो सकते हैं। इसके अलावा जब आपके शनि यानी कि आपके जो नाइन्थ और टेंथ लॉर्ड है शनि, वो जब आपके नाइन्थ हाउस में आ जाएंगे तब आप काफ़ी ज़्यादा प्रोग्रेस देखेंगे और आपको काफ़ी लाभ भी होगा अपनी प्रोफेशनल लाइफ में भी और बाकी आपको भाग्य से संबंधित भी। इसके अलावा देखिए यहाँ पर एक प्लेसमेंट और है, राहु का जो प्लेसमेंट है आपके सेकंड हाउस में, उसकी भी थोड़ा बात कर लेते हैं। अब सेकंड हाउस में राहु आते हैं तो आपकी भोजन संबंधी आदतों में वो एक निरंतरता नहीं देते हैं और हालांकि राहु यहाँ उच्च के हैं तो कुछ ज़्यादा नेगेटिव नहीं देंगे। अगर आपकी लगन चार्ट में राहु की पोजीशन बहुत अच्छी है, प्लेसमेंट बहुत अच्छी है, तो आपको इतने नेगेटिव रिजल्ट नहीं देंगे, बट राहु थोड़ा बहुत नेगेटिव रिजल्ट ज़रूर देते हैं।
अब सेकंड हाउस में राहु आते हैं तो ये आपको काफ़ी संपत्ति दिलाते हैं और लेकिन जितना देंगे उतना वापस भी ले लेते हैं। और राहु है वो एक मायावी ग्रह जैसा है जो भ्रम पैदा करता है। अब सेकंड हाउस में आने से आप में जो पैसे कमाने की लालसा है वो काफ़ी तेज़ तेज़ लालसा होगी, आपकी इच्छा काफ़ी तेज़ होगी और पैसा किसी भी तरीके से आना चाहिए, बट पैसा आना चाहिए। और पैसे के लिए आप किसी से भी झूठ बोल सकते हैं और आपकी वाणी बहुत अच्छी होगी, यानी आपकी वाणी लोगों को बहुत ही अच्छी लगेगी क्योंकि वाणी का स्थान भी है सेकंड हाउस। और ये बुध की राशि पड़ती है यहाँ मिथुन, तो उस वजह से भी यहाँ पर आपकी जो वॉइस है वो काफ़ी अच्छी होगी। अब यहाँ पर आप, आपका जो झूठ है, आप किसी के सामने अगर झूठ बोलेंगे तो वो पकड़ा नहीं जाएगा। रियल एस्टेट और विदेशों से पैसा कमाने का चांस भी इस दौरान आपको मिल सकता है। और सेकंड हाउस में राहु होने से आप बहुत तेज़ी से बोलते हैं कई बार, और धन कमाने के लिए, पैसे के लिए आप विशेष रूप से झूठ भी बोल सकते हैं। पैसे कमाने के आप सही तरीके नहीं अपनाएंगे, पैसा कैसे भी आए आपके लिए बस पैसा आना चाहिए। अनैतिक तरीकों से आप पैसा कमाने का सोच सकते हैं। और यहाँ पर आपके फैमिली मेम्बर्स से भी आपके कई बार रिलेशन है वो ख़राब रहेंगे। और आप अपने जो फैमिली मेम्बर्स हैं, आपके जो इन लॉज हैं, आपके जो रिश्तेदार हैं, उनसे आप कई बार आर्ग्यूमेंट भी करने लगेंगे कुछ छोटी छोटी बातों पे। इस तरह का व्यवहार भी आपका रहेगा। और सेकंड हाउस में राहु हो तो केतु एर्थ में चला जाता है, तो थोड़ा सा आपको यहाँ एर्थ में ससुराल पक्ष से जो संबंध हैं उनके ऊपर भी ध्यान रखना होगा। कहीं ना कहीं जब तक केतु आपका अष्टम में है तब तक हो सकता है आपके ससुराल पक्ष से थोड़े संबंध खराब रह सकते हैं। हालांकि यहाँ गुरु अपनी खुद की राशि में है तो तब तक, जब तक गुरु हैं तब तक थोड़ा इसको संभाले रखेंगे, बट आपको ध्यान अवश्य रखना चाहिए। तो हमने इस वीडियो में आज डिस्कस किया वृषभ लगन के लिए नवंबर 2019 कैसा रहेगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं, जिससे हमारे इस प्रकार के जो नए वीडियो हैं उनका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। धन्यवाद।